Welcome to all my dear students, स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाई लिखाई पे विद मी वीरेंद्र। तो आइए स्टूडेंट, आज हम लोग आपके लिए क्या लेके आए हैं, तो Class 8 का चैप्टर नंबर 2, ठीक है, friction, ठीक है, कौन सी बुक का है, ये Wow Science का है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं एसएस क्वेश्चन करके कुछ दिए हैं बीच में चैप्टर के, बिटवीन द चैप्टर क्वेश्चन दिए हुए हैं, उनका सॉल्यूशन हम यहाँ पे देखने वाले हैं। चलिए देखते हैं क्या है। पहला क्वेश्चन, व्हाट इज friction, ठीक है, friction क्या होता है। Answer, friction is a force that resist, जो क्या करता है, रोकता है, रोकने की कोशिश करता है, the relative motion between two objects और द मटेरियल्स। देखो बेटा, जैसे क्या हुआ, friction क्या करता है, जैसे एक पर्सन है, ये इसको आगे की तरफ इस डायरेक्शन में खींचने की कोशिश कर रहा है इस बॉक्स को, ठीक है, तो क्या होगा, इस पे पुशिंग Force यानी इधर लग रहा है, लेकिन ये जो बॉक्स है और ये जो अर्थ है, है ना, इसके बीच में एक friction force लगा है, रजिस्टिव, है ना, क्या आप कहेंगे घिसड़ते हुए चल रहा है, ठीक है। तो क्या होगा, ये दोनों सरफेस के बीच एक Force लग रहा है, तो यानी एक Force पीछे की डायरेक्शन में लग रहा है, जिसको हम friction force कहते हैं, जो कि रजिस्ट करने की कोशिश करता है, रोकने की कोशिश करता है, किसको, Motion जो हो रहा है उसको रोकने की कोशिश करता है, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं friction force. चलिए next, name the different types of friction. अलग अलग टाइप के friction कौन कौन से होते हैं, उनके केवल और केवल नाम बताने, नेम्स आपको देने हैं यहाँ पे। तो नंबर 1 Static Friction, यानी जब ऑब्जेक्ट रुका हुआ होता है उस टाइम पे जो friction force लग रहा होता है उसको स्टैटिक कहते हैं। स्लाइडिंग, जब कोई ऑब्जेक्ट है ना दूसरे ऑब्जेक्ट के सरफेस के रेस्पेक्ट में स्लाइड कर रहा होता है उसको sliding friction कहते हैं। rolling friction यानी लुढ़क के जा रहा होता है ना, रोल करके जा रहा होता है, तो उसको rolling friction कहते हैं। Next, will oil also cause friction, क्या ऑयल की वजह से friction होता है? तो बेटा एक बात ध्यान रखिए, oil causes reduction in friction. जो friction होता है उसको अगर कम करना है, ठीक है, रिड्यूस करना है, उसकी क्वांटिटी कम करनी है, तो आप क्या करेंगे, ऑयल का यूज करेंगे। Speed of vehicle will increase comparatively, यानी कोई भी स्पीड है, ठीक है, कोई व्हीकल चल रहा है, किन्हीं दो पार्ट का रिलेटिव Motion हो रहा है, अगर उसमें आप ऑयल लगाएंगे तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, friction कम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन बेटा एक चीज समझो, क्या ऑयल friction को 100% कम कर देगा? जी नहीं। तो कोई भी दो मटेरियल ऐसे नहीं बने हैं आज की डेट तक जो friction को बिल्कुल जीरो कर दे, ठीक है। तो यानी friction तो होता है, ठीक है, ऑयल से भी होता है, हर चीज से friction होता है, लेकिन ऑयल जनरली क्या करता है, friction को रिड्यूस करने के लिए यूज किया जाता है। चलिए next, what would happen if the drag on a vehicle become zero, यानी कि अगर किसी ऑब्जेक्ट पे ड्रैग, कोई व्हीकल है उस पर ड्रैग Force, ड्रैग Force क्या होता है बेटा, जैसे एयर है, कोई लिक्विड है फ्लो कर रहा है, तो उसकी वजह से है ना उसमें जो क्या कहते हैं ऑब्जेक्ट ट्रेवल कर रहा है, ठीक है, या क्या कहते हैं फ्लूइड बह रहा है या हवा चल रही है, तो आपको आगे जाने में जो resistance फील होता है आंधी की वजह से, हवा की वजह से, उसको कहते हैं वो एयर का फ्लूइड का रेजिस्टिव Force होता है, जिसको हम ड्रैग के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए क्या है, If drag become zero, अगर ड्रैग जीरो हो जाएगा the speed of the vehicle will increase. अगर अचानक से ड्रैग Force की वैल्यू जीरो हो गई यानी बिल्कुल नेग्लिजिबल लगने लगा, तो क्या होगा, अचानक से व्हीकल की स्पीड क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। उससे क्या होगा, डिसबैलेंस हो जाएगा, कंट्रोल ड्राइवर खो सकता है, तो इट मे कॉज एक्सीडेंट, जिसकी वजह से एक्सीडेंट्स भी हो सकते हैं, मतलब मे इतना भी बुरा हो सकता है, ठीक है। चलिए next, can a surface be frictionless, क्या कोई सरफेस फ्रिक्शनलेस हो सकती है जिसमें Friction जीरो हो, बिल्कुल हो ही ना, ठीक है। No, a surface can never be frictionless, तो कोई भी सरफेस कभी भी फ्रिक्शनलेस नहीं हो सकती है, ठीक है, कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत Friction उसमें जरूर रहता है। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन की यहाँ पे बात करने वाले हैं, क्या है एमसीक्यू क्वेश्चन देखते हैं। Two factors determine the strength of the force of static friction, these are, ठीक है, दो Force होते हैं, दो फैक्टर बताने हैं जो strength of the force static friction को डिटरमाइन करते हैं, वो क्या होते हैं, दीज आर, क्या है वो, देखिए आंसर स्पीड एंड लाइट, ठीक है, लाइट मतलब कि two factor determine strength of force static friction, light मतलब कि आप ये समझिए स्पीड एंड लाइट वेट, ठीक है, यानी कि वो कितने वेट का है, क्या है, है ना ये, और स्पीड तो आप जानते हैं, लाइटनेस मतलब कि हल्का है, भारी है, है ना। How fast object are going and on what surface, ठीक है, कितनी तेजी से कोई ऑब्जेक्ट ट्रेवल कर रहा है और किस सरफेस पे है ना, कि भाई बिल्कुल ग्लास पे है, स्मूथ सरफेस पे है, रफ सरफेस पे, इस चीज पे डिपेंड करता है। Third, how big the objects are and how fast they are going, ठीक है, कि वो जो ऑब्जेक्ट है कितना बड़ा है, ठीक है, and how fast they are moving, और कितनी स्पीड से वो जा रहा है, ठीक है, कितनी फास्ट मूव कर रहा है। How hard the surface push together and the types of surfaces involve, कह रहा है कितनी हार्ड सरफेसेस पर, कितनी hard the surface push together, दो सरफेस जो है उनमें आपस में कितनी तेज दबा के रखा हुआ है, दबाव है उन दोनों के, है ना, and the types of surfaces involve, और किस तरह की सरफेस पे उनको पुश किया गया है, ठीक है, तो ये कुछ फैक्टर्स होते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पहला क्वेश्चन ये था, ठीक है, तो टू फैक्टर्स आपको बताने थे, तो इसमें देखिए बेटा, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें, ठीक है भाई, किन किन चीजों पे डिपेंड करता है, तो आंसर हो जाएगा बेटा इसका D is the correct answer. क्या हो जाएगा बेटा, D is the correct answer. How hard the surfaces push together and the types of surfaces involve, तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। Next, identify the options that best completes the statement rolling friction is, है ना, तो आपको सबसे अच्छा स्टेटमेंट सेलेक्ट करके बताना है कि rolling friction is, rolling friction क्या है, है ना, इस तरह से। Usually less than sliding friction, ये sliding friction से कम होता है, तो सही बात है, sliding friction से कम होता है। दूसरा, usually greater than the sliding friction, ये sliding friction से थोड़ा ज्यादा होता है, जी नहीं ज्यादा नहीं होता है, ठीक है ना, ये तो हो नहीं सकता, ठीक है।
Same as fluid friction, ये बिल्कुल ऐसा ही होता है जैसा फ्लूइड Friction होता है, बिल्कुल नहीं होता है भाई ऐसा। Not depend on the amount of pressure on the wheel, ये प्रेशर पे, व्हील पे कितना प्रेशर लग रहा है उस बात पे डिपेंड नहीं करता, तो ये भी नहीं होता है। राइट आंसर हो जाएगा बेटा आपका A is the correct answer, है ना। तो चलिए ये हो गया आपका A correct answer. Next, a good rule to observe when around a swimming pool is no running, ठीक है, यानी कह रहे हैं कि स्विमिंग पूल आस, पूल के आसपास सबसे बेहतर तो ये होगा कि आप उसके आसपास दौड़े ना, है ना, दौड़ ना लगाएँ। द डेक, यानी वहाँ पे क्या होता है, उसके डेक पे क्या होता है, around the pool becomes very slippery to walk on when wet due to, यानी वहाँ पे पानी वगैरह गिर जाता है तो वो गीला हो जाता है, जिससे फिसलने के चांसेस बढ़ जाते हैं, स्लिपरी हो जाता है वो, ठीक है। तो अब कह रहा है ये जो वेट हो जाता है, स्लिपरी हो जाता है, किसके कारण हो जाता है, sliding friction के कारण, rolling friction के कारण, फ्लूइड Friction के कारण या Static friction के कारण। तो थर्ड का आंसर हो जाएगा बेटा फ्लूइड Friction के कारण। किसके कारण? फ्लूइड Friction के, क्योंकि पानी है जो कि फ्लूइड होता है, है ना। नेक्स्ट, तो ये हो जाएगा फ्लूइड Friction इसका right answer. Next, why do you find it hard to drive a bicycle with less air pressure in the tyres? इसमें कहा गया है बेटा साइकिल जो आप चलाते हैं तो उसके टायर में अगर हवा कम हो जाए, है ना, लेस प्रेशर हो मतलब हवा कम हो जाए थोड़ी सी, तो साइकिल को ड्राइव करना थोड़ा भारी, यानी आपको ज़्यादा पेडल, ज़्यादा Force लगाना पड़ेगा, ज़्यादा Energy खर्च करनी पड़ेगी उसको साइकिल को आगे धकेलने के लिए, ले जाने के लिए। ऐसा क्यों? तो पहला ऑप्शन है because of addition of sliding friction, क्योंकि sliding friction ज़्यादा हो जाता है, थोड़ा ऐड हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है। B because of decrease in fluid friction, कह रहा है कि फ्लूइड Friction डिक्रीज हो जाता है, तो ऐसा तो नहीं होता भाई। Because of increase in fluid friction, fluid friction बढ़ जाता है, तो फ्लूइड Friction कहाँ से बढ़ जाएगा? टायर और सड़क का कॉन्टेक्ट, तो बीच में फ्लूइड तो आ ही नहीं रहा है, ठीक है। नन ऑफ दिस, तो ये भी नहीं होगा बेटा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? A is the right choice, ठीक है, क्या हो जाएगा? A is the right choice, तो ये हो जाएगा आपका A answer correct. Next, if the rolling friction between, तो बेटा कुछ वर्ड्स पे इस क्वेश्चन के लिहाज से ध्यान देना जाए। If rolling friction between two surfaces is measured to be 5 newton, जो rolling friction है उसकी वैल्यू 5 न्यूटन है, then what will be the value of static friction. आपसे Static Friction और sliding friction की वैल्यू पूछी है टू बी रेस्पेक्टिवली। तो यानी कि कह रहा है कि rolling friction 5 न्यूटन होता है, तो अब आप ये बता दीजिए Static Friction और sliding friction की वैल्यू क्या होगी। तो बेटा एक चीज आपको ध्यान रखिएगा, rolling friction की वैल्यू सबसे कम होती है, sliding friction है, अब कौन कौन से बचे, static friction, sliding friction. Rolling friction की वैल्यू सबसे कम होती है, उससे थोड़ी ज्यादा होती है sliding friction और उससे थोड़ी ज्यादा होती है Static Friction. तो आप ध्यान रखिएगा बेटा, rolling friction सबसे कम, ठीक है। उसके बाद आता है बेटा sliding friction, क्या आता है? sliding friction, sliding friction आता है। उसके बाद आता है आपका क्या? Static friction, क्या आता है? Static friction. अब इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम क्या है बेटा, देखिए rolling friction 5 न्यूटन, अगर इसकी वैल्यू 5 दे दी गई है, कितनी दे दी गई है? 5। अब जो होगा आपका sliding friction वो जो भी होना चाहिए, है ना, वो क्या होना चाहिए? 5 से ज्यादा होना चाहिए। भाई sliding friction क्या होना चाहिए? 5 से ज्यादा होना चाहिए। तो देखो 5 से ज्यादा कौन कौन से, 5 से ज्यादा केवल एक है, 10 वाला, ठीक है। अगर ये 10 से ज्यादा हो जाएगा sliding friction, sorry static friction 5 से ज्यादा यानी कि 10 हो गया, ठीक है। कितना हो गया, मान लीजिए कितना हो गया, ये हो गया आपका सॉरी sliding friction, है ना, ये क्या हो गया बेटा, तो आप जान लीजिए इसकी वैल्यू अगर हम क्या कर लें 10, तो पहले रेस्पेक्टिवली दिया है तो पहले Static Friction को लेंगे। तो Static Friction को अगर हमने 5 से ज्यादा वाला केवल एक ही ऑप्शन है 10 मान लिया, तो sliding friction क्या होगा, तो भाई देखो sliding friction बेटा रोलिंग से भी कम होता है, तो 5 से कम होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 5 से कम होना चाहिए। तो क्या पूछा था, Static Friction क्या होगा, तो भाई देखो Static Friction 5 से ज्यादा होना चाहिए, sliding friction भी 5 से ज्यादा होना चाहिए। लेकिन बेटा 5 से ज्यादा वाला कोई ऑप्शन इधर दिया नहीं है, है ना, यहाँ दिया तो ये कम दे दिया है, तो यानी कि यहाँ पे कोई ऑप्शन फिट नहीं बैठ रहा है, ठीक है, कोई भी ऑप्शन क्या है सही नहीं बैठ रहा है, तो मजबूरी में हमें इस पे टिक लगाना पड़ेगा बी पॉइंट पे, ठीक है। आप एक चीज समझिए, rolling friction सबसे कम, उससे ज्यादा sliding friction और उससे ज्यादा होता है आपका Static Friction, ठीक है। अब यहाँ पे 10 वाला तो सही बैठा, 3 वाला सही नहीं बैठा, तो यानी इस क्वेश्चन में कुछ ना कुछ चेंज करने की जरूरत है। यहाँ पे क्या है बेटा, कुछ ना कुछ चेंज करने की जरूरत है। तो या तो ये 5 की वैल्यू चेंज कर दे, है ना, इसको 2 कर दे, या तो है ना 2 कर देगा तो फिर सही हो जाएगा, ठीक है, 2 कर देगा तो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये ऑप्शन देखिए, अगर इसको 2 करेगा तो देखिए 10 हो गया, ये 3 हो गया, ये सही है, ठीक है, या फिर तो ये भी सही हो सकता है 4। तो यानी क्वेश्चन में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, तो आप समझिए कभी-कभी बुक्स में भी गड़बड़ हो जाती है, तो दैट्स वाई हम इस ऑप्शन के पास जाना पड़ रहा है हमको, है ना। चलिए next, what happens to the drag of an object as the speed increases, ठीक है, कह रहा है कि ड्रैग Force का क्या होगा, ठीक है, ड्रैग Force का क्या होगा जब ऑब्जेक्ट की स्पीड बढ़ जाए, इंक्रीज हो जाए। तो बेटा देखिए ऑब्जेक्ट की स्पीड बढ़े कि फ्लूइड की, है ना, एयर की या जो भी लिक्विड में वो ट्रेवल कर रहा है उसकी स्पीड बढ़े, मतलब रिलेटिव स्पीड जब भी कभी इंक्रीज होती है तो ड्रैग Force हमेशा बढ़ जाता है, ठीक है। जितनी ज़्यादा तेज स्पीड उतना ज़्यादा पीछे को आपको धक्का लगता है ना आंधी में हवा में चलने को, है ना, तो यानी उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो एयर resistance इंक्रीज बिल्कुल सही बात कही गई है, फिर भी और भी ऑप्शन देख लेते हैं। द ड्रैग इज अनअफेक्टेड नहीं हो सकता, द ड्रैग डिक्रीज नहीं, घटेगा नहीं बढ़ेगा, द ड्रैग डिसअपियर्स गायब हो जाएगा, ऐसा नहीं है भाई। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा, A is the correct choice. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, short question answer type question. चलिए Give examples to support the statement friction is important for most of our day activities. आपको कुछ एग्जाम्पल्स बताने हैं जिनकी मदद से आप ये प्रूव कर सकें कि भाई जो friction होता है हमारी डेली लाइफ में, डेली एक्टिविटीज़ में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। चलिए जानते हैं answer. Friction is very useful in our lives. Without the friction force we will not able to hold on to anything. ठीक है, यानी कि हम किसी भी चीज़ को होल्ड नहीं कर पाएंगे, पकड़ नहीं पाएंगे, तो हमारी ग्रिप नहीं बनेगी, तो हम उसको कैसे होल्ड करेंगे, यानी friction का होना जरूरी है। ठीक, second, object would slip and slide away from each other. दो ऑब्जेक्ट अगर पास पास रखें, अगर friction नहीं है तो वो क्या हो जाएंगे, ये हमारी मुट्ठी में पकड़ना चाह रहे हैं तो वो स्लाइड अवे हो जाएंगे, दूर चले जाएंगे। If there is no friction, अगर कोई friction ना हो तो। It is because of friction that we can write, friction की वजह से ही हम लिख पाते हैं, वॉक ओपन डोर्स, ठीक है, चल पाते हैं, ओपन द डोर्स, दरवाजे खोल पाते हैं, टर्न टैप्स, टैप्स को रोटेट करके खोल पाते हैं, ऑन कर पाते हैं, ठीक है। और कह रहा है बेड सीट, जो चादर बिछाई होती है हमने बेड पे, on to be remain in contact because of friction, वो अगर बेड पे बनी हुई है, वहां पे उड़ नहीं, वहां से गिर नहीं जा रही फिसल के, तो ये friction की वजह से है। We can sit on a chair without sliding off because of friction. हम किसी चेयर, चेयर पे बिना फिसले बैठ पाते हैं। आपने देखा होगा बेटा, जो लकड़ी की चेयर होती हैं, पत्थर की चेयर होती हैं, उन पे आसानी से बैठ जाते हैं। लेकिन जो आजकल मेटल वाली सीट है ना, रोडवेज पे या ऐसे प्लेटफॉर्म वगैरह पे आपने देखा होगा, तो उन पे बैठना थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि इंसान बार बार फिसल, फिसलने लगता है, ठीक है। Sliding off because of friction, तो अगर friction नहीं होगा तो हम चेयर पे फिसल जाएंगे, है ना। नेक्स्ट, explain विद रीजंस, आपको कारण के साथ explain करना है। क्या kabaddi player should rub their hand with soil before they start playing. जो कबड्डी प्लेयर होते हैं उनको अपने दोनों हाथ रब करने चाहिए, रगड़ने चाहिए, हाथों में थोड़ी मिट्टी सॉइल लेके ऐसा रब करना चाहिए बिफोर दे स्टार्ट प्लेइंग, जबकि वो खेलने जा रहे हैं उससे पहले थोड़ा सा कर लेना चाहिए उनको, ऐसा क्यों, है ना। तो ये क्यों का आंसर आपको देना, वाई। और second question, when we strike a matchstick against the rough surface it produces fire. तो जब किसी माचिस की तीली को हम क्या करते हैं, स्ट्राइक करते हैं, रगड़ करते हैं, तो क्या होता है बेटा, तो उससे आग निकलने लगती है, यानी वो जलने लगती है, ऐसा क्यों। और थर्ड है, when used for long time slippers with rubber soles become slippery. यानी जब हम अपनी चप्पलें, नई नई चप्पल आते हैं, अच्छी ग्रिप बनती है, ठीक है, पैरों में थोड़ी काट भी लेती है ना कभी कभी, चलिए, लेकिन जब भी वही चप्पलें पुरानी हो जाती हैं तो वो फिसलने लगती हैं, सोल्स उनके क्या हो जाते हैं, स्लीपरी हो जाते हैं, ऐसा क्यों। ये तीन क्वेश्चन इनके आंसर जानते हैं। चलिए पहले एक क्वेश्चन कबड्डी वाले प्लेयर का जानते हैं।
Kabaddi player should rub their hand with soil because it increases friction. Friction बढ़ा देता है, मतलब ग्रिप पकड़ अच्छी बनती है। विच इज हेल्पफुल, जो कि मददगार होता है, टू ग्रैब यानी पकड़ने के लिए, जकड़ने के लिए द अपोनेंट प्लेयर, यानी जो दूसरा खिलाड़ी आएगा कबड्डी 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 करते हुए, तो उसको पकड़ने के लिए, ग्रिप करने के लिए, अपोनेंट प्लेयर को, विरोधी टीम के खिलाड़ी को पकड़ने के लिए, ग्रिप करने के लिए आपको हेल्प करेगा। ठीक, next, when we strike a match stick against the rough surface, ठीक है, जब हम क्या करते हैं, स्ट्राइक करते हैं match stick against the rough surface, तो क्या होता है, इट प्रोड्यूसेस फायर, वो फायर प्रोड्यूस करता है because friction causes increase in temperature. Friction होने के, आप जानते हैं friction होने से हीट जनरेट होती है, तो उसकी वजह से टेम्परेचर बढ़ेगा और एंड मैचस्टिक लाइट्स अप, और माचिस की तीली जलने लगेगी। ठीक है, तो ये क्या हुआ, टेम्परेचर बढ़ने के कारण ऐसा हुआ। चलिए next, when use for long time, जब लंबे समय तक हम यूज करते हैं slippers with rubber soles, slipper जिनके सोल्स जो हैं वो रबर के हैं, बिकम स्लिपरी, वो स्लिपरी हो जाते हैं बिकॉज आफ्टर रबिंग सरफेस, जब सरफेसेस रब करती हैं एक दूसरे से, becomes smooth and friction reduces. तो भाई वो तो चप्पल पुरानी हो चुकी है, स्लीपर्स क्या हो चुके हैं, पुराने हो चुके हैं, तो स्मूथ सरफेस हो चुकी है, तो friction उसमें रिड्यूस हो चुका है, तो हमारे गिरने के चांस हो जाएंगे, फिसलने के चांस बढ़ जाएंगे। ठीक है, चलिए next, give an example to show that friction is in friction increases if the two surfaces are pressed harder. कह रहा है कि friction force की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी, बढ़ जाएगी अगर दो सरफेसेस को हम ज़्यादा दबा देंगे। ठीक है, यानी आप अपने हैंड देखिए, फर्श पे अपना हैंड रखिएगा और आप देखेंगे आप आसानी से अपना हाथ फिसला सकते हैं। अब अपना पूरा वजन टिका दीजिएगा अपनी हथेली पर, आप टिकाएंगे और फिर खिसकने की चीज कोशिश करेंगे तो आपका हाथ बहुत कम खिसकेगा, यानी आपको बहुत ज़्यादा Energy की लगा, लगानी पड़ेगी वहां पे। चलिए देखते हैं answer. Dragging a mat with a person, यानी एक चटाई ले लीजिए, मैट ले लीजिए, ठीक है, सिटिंग ऑन इट, ठीक है, a person sitting on it, जिसपे कि एक मैट पे एक पर्सन बैठा है, ठीक है, it is hard and when nobody sitting is easy. तो इससे पता चलता है जब उस चादर को, मैट को आप खींचेंगे, जब कोई भी पर्सन उस पर नहीं बैठा तो आसानी से खिंच जाएगी वो, लेकिन जब कोई पर्सन उस पर बैठा है और तब आप खींचेंगे, ठीक है, तो वो हार्ड रहेगी। तो इसका मतलब ये हुआ दोनों के बीच friction बढ़ चुका है वेट बढ़ने की वजह से। ठीक है, तो इससे प्रूव हो जाता है कि जब दो सरफेस हार्डर प्रेस होती हैं, दबाई जाती हैं, तो friction की वैल्यू वहां पे बढ़ जाती है। Next, if A has to push a lighter box and B has to push the same size of heavier box on the same floor, who will have to apply larger force and why? देखो भाई क्या कह रहा है, ए जो है एक पर्सन है जिसका नाम ए मान लीजिए, ठीक है, has to push a lighter box, ठीक है, लाइटर बॉक्स मतलब हल्का, लाइटर मीन्स क्या है यहाँ पे हल्का, तो यानी एक हल्का बॉक्स है, बक्सा रखा हुआ है, ए उसको खींच रहा है, वो हल्का है तो आसानी से खींच लेगा।
B has to push the same box same size, B को भी वही बक्सा खींचना है। अब उस बक्से में हमने बॉक्स में बहुत सारा सामान भर दिया, यानी उसको भारी बना दिया, हैवी बना दिया, ऐसा समझ लीजिए आप, ठीक है। ऑन द सेम फ्लोर, उसी फर्श पे खींचना है बी को भी। Who will have to apply the larger force and why. तो अभी अभी हमने पढ़ा था कि जब दोनों चीजों को ज्यादा हार्डली प्रेस किया जाता है तो friction बढ़ जाता है, ज्यादा Energy लगानी पड़ती है, अभी अभी पढ़ा था, तो उसी का एप्लीकेशन यहाँ पे दिया गया है। तो हमने कहा है B has to apply larger force, B को ज्यादा Force अप्लाई करना पड़ेगा because more weight cause more friction, क्योंकि ज्यादा वेट की वजह से ज्यादा friction हो जाता है, जिसकी वजह से हमें ज्यादा Force यहाँ पे लगाना पड़ेगा। Next, why are aeroplanes streamline, aeroplanes को स्ट्रीमलाइन क्यों किया जाता है? Where do we find streamline shapes in nature, in nature में हम स्ट्रीमलाइन शेप कहाँ कहाँ पाते हैं? तो देखो भाई, aeroplanes are made streamline to reduce drag, ठीक है, ड्रैग Force को रिड्यूस करने के लिए एरोप्लेन्स को स्ट्रीमलाइन बनाया जाता है। We find streamline shape in nature like fish, eels, ठीक है। स्ट्रीमलाइन जो शेप्स होती हैं हम नेचर में, प्रकृति में कहाँ कहाँ पाते हैं, तो जो मछलियाँ हो गई हैं, ईल्स हो गई हैं, है ना, ये भी पानी में रहती हैं ईल्स भी, और बिजली का झटका करंट टाइप का लगाती हैं ना ये, तो आप ईल्स सर्च करेंगे नेट पे जाके तो आपको मिल जाएँगी, ठीक है। तो ये दो है ना नेचर में अक्सर नॉर्मली पाई जाती है। Next, will the force of friction come into play when a raindrop rolls down from a window pane? ठीक, तो आप समझिए बेटा, यानी कि बारिश होती है तो एक दो बूंद आपकी जो खिड़कियां होती हैं जो इंक्लाइंड होती है, तिरछे तिरछे छज्जे टाइप के लगे होते हैं, सपोज करो उस पर एक बूंद गिर गई है, धीरे धीरे लुढ़कते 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 नीचे आने लगती है, ऊपर से टपकते टपकते, है ना। तो वो कह रहा है, ठीक है, तो क्या यहाँ पे friction लग रहा है क्या, आप बताइए जरा, एक्सप्लेन कीजिए। तो हम कहेंगे yes, the weak force of friction will come into play, यहाँ पे वीक force ऑफ friction लगेगा, ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं rolling friction सबसे कम होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Two boys are riding their bicycle on the same concrete floor. दो बच्चे हैं, दो लड़के हैं, वो अपनी साइकिल चला रहे हैं कंक्रीट की फ्लोर पर, सड़क सड़क पे, कंक्रीट की सड़क पे चला रहे होंगे ना, सेम उस पे चला रहे हैं सड़क पे दोनों लोग, ठीक। One has new tyres on his bicycle, एक बच्चे की साइकिल के जो टायर है बिल्कुल है ना, वो क्या है, नए हैं, मतलब समझ लो उसने नई नई साइकिल खरीदी हुई है, है ना। While other has tyres that are old and use, जबकि जो दूसरा बच्चा है उसकी साइकिल पुरानी है, टायर भी पुराने हो चुके हैं, ठीक है, और साइकिल काफी यूज की हुई है, ठीक है। Who between of them is more likely to skid while moving through a patch of road. अब वो क्या कर रहे हैं, एक सड़क पे जा रहे हैं, तो वो पूछा गया उनमें से कौन जल्दी स्किड हो जाएगा, फिसल जाएगा, जबकि सड़क पे कुछ पैच हैं, किस चीज के, which has lubricating oil spilled over it and why.
और उस सड़क पे कुछ तेल वगैरह, ऑयल वगैरह बिखरा हुआ है, तो ये बच्चे जब अब एक नई साइकिल चला रहा है जिसके टायर नए नए हैं, ग्रिप अच्छी है, एक पुरानी साइकिल टायर यूज हो चुके हैं, घिस चुके हैं, स्मूथ हो चुके हैं, तो ऑयल वाली पे जब वो जाएगा तो वो जल्दी भी बच्चा बेचारा दूसरा वाला जो जल्दी फिसल जाएगा, है ना। चलिए तो आंसर देते हैं। The boy having old and used tyres is most likely to skid, यानी कि जो स्टूडेंट है, जो बच्चा है जिसके टायर्स ओल्ड हो चुके हैं, यूज्ड हो चुके हैं, वो उसके ज़्यादा चांस होंगे कि वो स्किड हो जाए, बिकॉज यूज टायर्स, ठीक है, टाइप्स नहीं है बेटा, है ना, ये T Y R E S, इसको सही कर लेंगे। Use tyres are smooth and cause less friction, क्योंकि वो स्मूथ हो गए हैं और में friction कम लगता है, friction कम लगेगा तो ग्रिप कम रहेगी तो जल्दी फिसल जाएंगे। चलिए next, if the magnitude of force applied by each is equal, यानी एक पर्सन ये Force लगा रहा है, ये इधर को लगा रहा है, दूसरा पर्सन ये Force लगा रहा है, इस बॉक्स को इधर Force लगा रहा है, डायरेक्शन नीचे दिखाई गई है, ठीक है। तो अब पूछा गया will the box is in given figure experience any force of friction, तो क्या इस पे किसी टाइप का friction force लगेगा? तो हम कहेंगे box will not experience any force of friction, force पे किसी भी टाइप का friction force नहीं लग रहा है, because there is no resultant force on the box, क्योंकि कोई भी रिलेटेड जितना भाई एक Force लगा रहा है उतना ही दूसरा लगा रहा है, ठीक है। तो इनके Force लगाने की वजह से कोई Force नहीं, friction force नहीं लगेगा। बट आप एक चीज समझिए, जब कोई ऑब्जेक्ट रुका हुआ होता है तो वहां पे Static Friction होता है। अगर क्वेश्चन में ये दिया होता क्या उस पर Static Friction लगेगा, तो हम कहते हैं यस उस पर Static Friction लगा, लगेगा, ठीक है। लेकिन एक जनरल वे में जब बात करता है कि Force लगाने से क्या friction लग रहा है, कम हो रहा है, बढ़ रहा है, तो आप समझिए कि उस टाइम पे वो Motion वाले friction की बात कर रहा है यहाँ पे, तो इसलिए हम कहेंगे तो भाई यहाँ पे रोलिंग या sliding friction कोई भी नहीं होगा। हाँ, Static Friction इस कंडीशन में रहेगा। तो आप इसमें एक लाइन और ऐड कर सकते हैं, ठीक है, कि Static Friction यहाँ पे रहेगा, ये बात लिख सकते हैं ना। ओके, चलिए next, which part of a vehicle reduce friction, ठीक है, बिटवीन एक्सल एंड व्हील। एक जो व्हीकल होता है उसमें दो पार्ट होते हैं, एक्सल होता है और व्हील होता है, तो उनके बीच में कौन सा वो पार्ट है जो friction को कम करता है? How does it reduce frictional force, और ये किस तरीके से फ्रिक्शनल Force को कम कर देता है? Answer, the ball bearing reduce. Ball bearing बेटा जो जिसको आप जनरली बेयरिंग कह देते हैं, बियरिंग कहते हैं, तो उसके बीच में क्या होती है, मेटल्स की बॉल, गोलियां पड़ी होती है जिससे वो आसानी से फिसलता है, लुढ़कता है, रोल करता है, है ना। तो ये बॉल, ये बियरिंग होता है। Friction between axle and wheel by changing, क्योंकि ये क्या करता है, चेंज कर देता है किसको, sliding friction into rolling friction, यानी ये sliding friction को rolling friction में कन्वर्ट कर देता है। तो आप जानिए बेटा, rolling friction कम होता है, sliding friction थोड़ा ज्यादा होता है और Static Friction सबसे ज्यादा होता है। चलिए next, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की तरफ अब मूव कर रहे हैं। क्या है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन? पहला, <clears throat> explain why object should have streamline shape while moving in fluids, कि यानी कि ऑब्जेक्ट को स्ट्रीमलाइन शेप का क्यों होना चाहिए, ठीक है, जब वो किसी फ्लूइड में मूव कर रहे हैं, ऐसा क्यों होना चाहिए। तो देखो बेटा जानते हैं इसका answer. While moving in fluid, जब हम फ्लूइड में मूव कर रहे हैं, कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है फ्लूइड्स में, object should have streamline shape because this shape helps in reducing friction, that is drag, क्योंकि ये मदद करता है friction को रिड्यूस करने में, ड्रैग को, है ना। शेप सही होगी तो स्ट्रीमलाइन शेप सही होगी तो क्या होगा बेटा, ये हो जाएगा ड्रैग, उसका friction force क्या हो जाएगा बेटा, कम हो जाएगा। Next, what would happen if there were no force of friction, क्या होगा अगर friction force हो ही ना। Imagine and describe in your own word, तो आप इमेजिन करें और अपने शब्दों में बताएँ, ठीक है। तो भाई हमें अपने शब्दों में बताना है तो हम अपने शब्दों में बताएँगे, हालाँकि ये क्वेश्चन पहले आ चुका है। तो यानी friction ना हो तो क्या होगा, देखो भाई friction is very useful in our life, हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है। विदाउट द friction force, अगर friction force विदाउट मतलब अगर ना हो तो क्या होगा, we will not be able to hold on anything, हम किसी चीज को पकड़ नहीं पाएँगे, ग्रिप नहीं बना पाएँगे। Object would slip and slide away from each other, object एक दूसरे से स्लाइड हो जाएँगे, फिसल जाएँगे। If there is no friction, अगर friction ना हो तो। It is because of friction that we can ride, walk, open doors, turn taps etcetera. ये केवल इसी कारण है कि हम इतने सारे पेन चला पा रहे हैं, वॉक कर पा रहे हैं, क्योंकि friction है, ठीक है। Bed sheets on the, on the B, ठीक है, ऑन द बेड, यहाँ पे क्या है, on the bed remain in contact because of friction. तो friction की वजह से ही बेड शीट जो है बेड पे बनी हुई है, ये नहीं होगा तो बेड शीट गिर जाएगी, नीचे खिसक जाएगी। We can sit on a chair without sliding off because of friction, ठीक है, यानी हम चेयर पे बैठ पा रहे हैं तो friction की वजह से, अगर नहीं होगा friction तो ये सारी चीजें हम नहीं कर पाएँगे। चलिए next, describe some events where friction is harmful for us. आपको कुछ ऐसी चीजें बतानी हैं जहां पे friction हमारे लिए क्या है, हार्मफुल है। क्या बेटा, हार्मफुल है। तो देखिए, friction produces heat, friction heat produce करता है, that causes the moving parts of the machines and automobiles to overheat, जिसकी वजह से जो मशीनों के पार्ट्स होते हैं, ऑटोमोबाइल के व्हीकल के पार्ट होते हैं, वो गर्म हो जाते हैं। Friction की वजह से हीट हो रही है, friction हो रहा है तो हीट जनरेट हो रही है, पार्ट्स गर्म हो जा रहे हैं, उससे क्या होगा भाई, देखो देखो it results in the wastage of energy and fuel, यानी कि जो Energy व्हीकल को, मशीन को वर्क करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए, मूव कराने के लिए यूज होनी थी, वो हीट में कन्वर्ट हो गई, मतलब Energy का लॉस हो रहा है, ठीक है।
Friction also cause wear and tear. Friction से क्या होती है, टूट फूट होती है, पार्ट्स टूट जाते हैं, घिस जाते हैं, वियर ऑफ हो जाते हैं, टीयर ऑफ हो जाते हैं, है ना। Wear and tear depends on the roughness of two surfaces. ये दो सरफेसेस की रफनेस पे डिपेंड करती है, मतलब कोई ऑब्जेक्ट जितना ज्यादा खुरदरा, रफ, ठीक है, in contact with each other and the amount of two surface rub against each other. जैसी दो सरफेस एक दूसरे के अगेंस्ट रब करती हैं, types of the vehicle wear out due to frictional force between the types, ठीक है, यहाँ पे टाइप्स नहीं टायर्स आएगा, ठीक है, तो यहाँ पे भी टायर्स आएगा, टायर्स ऑफ द व्हीकल। तो व्हीकल के जो टायर्स होते हैं वो वियर आउट हो जाते हैं, घिस जाते हैं ड्यू टू फ्रिक्शनल Force, क्योंकि friction Force होता है किसके बीच में, टायर्स के और रोड के बीच में। किसमें होगा, टायर्स के और रोड के बीच में। Burn out tyres can cause road accident. जो भाई क्या होंगे, घिसे पिटे टायर होंगे तो कभी भी वर्स्ट हो सकता है, ये स्किड हो सकती है, गाड़ी फिसल सकती है, ठीक है, एक्सीडेंट होने के चांस बढ़ जाएंगे, ये होगा। और it can cause moving object to slow down unnecessarily, यानी कि भाई इससे क्या होगा, cause moving object to slow down unnecessarily. Friction अगर बढ़ेगा तो भाई ज़्यादा Energy हमारी friction में खर्च हो जाएगी, गाड़ी की स्पीड कम हो जाएगी। Example, friction between the boat and the water surface slows down the boat down, यानी कि जो बोट होती है पानी में चलती है जो, तो friction वाटर के बीच और है ना बोट के बीच है, तो वो उसकी स्पीड को घटा देता है, डिक्रीज कर देता है। Next, what is fluid friction? Fluid friction क्या होता है? On what factors does the fluid friction depends, और किन किन फैक्टर्स पर ये फ्लूइड friction डिपेंड करता है। तो फ्लूइड friction के बारे में जानते हैं। Air, water and other fluids, ठीक है, फ्लूइड्स का मतलब बेटा जितने भी लिक्विड्स होते हैं, जितनी भी गैसेस होती हैं, ये सारे के सारे फ्लूइड्स की कैटेगरी में आते हैं। किस में आते हैं? फ्लूइड्स की कैटेगरी में आते हैं। Also resist the motion of an object due to friction. तो वो कह रहे हैं कि ये क्या होते हैं, रेजिस्ट करते हैं motion of the object due to friction, ठीक है। तो एयर, वाटर जितने भी फ्लूइड्स हैं ये ऑब्जेक्ट के Motion को रेजिस्ट करते हैं friction के कारण। The frictional force due to air, water and other fluid is called fluid friction, ठीक है। तो यानी कि एयर, वाटर, अदर फ्लूइड्स के कारण जो friction होता है उसको फ्लूइड friction कहा जाता है। फ्लूइड friction डिपेंड ऑन किन बातों पे डिपेंड करता है, स्पीड पे डिपेंड करता है, शेप पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ फ्लूइड पे डिपेंड करता है, ठीक है। Next, list any three methods to reduce friction, ठीक है, आपको तीन तरीके बताने हैं जिससे friction को कम किया जा सकता है, ठीक है। तो देखते हैं। Apply a lubricant to make surface smoother. सबसे पहले पहला काम क्या है कि आप लुब्रिकेंट अप्लाई कर दे सरफेसेस के बीच में ताकि वो स्मूथ बन जाए और friction ऑटोमेटिक कम हो जाए।
A lubricant is a substance that makes the surface smooth on which it is applied and this process is called lubrication. यानी उन सरफेसेस के बीच आप लुब्रिकेंट अप्लाई कर दें जिससे कि सरफेस क्या हो जाए, स्मूथ हो जाए, और इस प्रोसेस को नाम दिया हमने लुब्रिकेशन, जिसको आप मोबिल ऑयल वगैरह कहते हो, है ना, ग्रीस कहते हो। एग्जाम्पल ऑयल एंड ग्रीस, ठीक है, ये लगा सकते हैं आप। और कैसे कम करेंगे friction को? Use of ball bearing, ball bearing का यूज करते हैं। A ball bearing is a type of rolling element, ये रोल करके चलता है, तो यानी इसमें रोलिंग में आप जानते हैं सबसे कम friction होता है। Bearing that use balls to maintain the separation between the bearing races, ठीक है, तो ये क्या करता है, जो सरफेस होती है, है ना, और बियरिंग के बीच में ये जो रोलर्स होते हैं, है ना, रेसेस के बीच में ये रोलर्स गोलियां आ जाती हैं, जिससे क्या होता है बेटा, यानी उनके बीच में सरफेस का कॉन्टेक्ट कम हो जाता है, तो वो रोल करके चलता है और friction इस वजह से घट जाता है। Ball bearing changing sliding friction into rolling friction, यानी कि वो sliding friction को rolling friction में कन्वर्ट कर देता है। चलिए next, a wheel reducing reduces friction by allowing the contacting surface to roll, यानी कि व्हील जो होता है, पहिया जो होता है, वो क्या करता है, कॉन्टेक्टिंग सरफेस को रोल कराने में मदद करता है, मदद करता है रेदर देन टू ड्रैग, है ना, ड्रैग की अपेक्षा, स्लाइड की अपेक्षा, ओवर ईच अदर, यानी वो स्लाइड कराने, स्लाइड को लेके, ड्रैग को लेके हटा देता है और रोल करने में हेल्प करता है। By reducing friction a wheel can enable you to use less force to move an object, जिसकी वजह से जब गाड़ी रोल करेगी तो हमें लेस Force लगाना पड़ेगा गाड़ी को आगे खींचने के लिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, What are the difference between static friction, sliding friction and rolling friction? आपको डिफरेंस बताना है स्टैटिक में, स्लाइडिंग में, रोलिंग में। चलिए पहले sliding friction देखते हैं। It is a friction between, एक ऐसा friction होता है किस किस के बीच, two or more solid object that are not moving relative to each other, यानी दो सॉलिड चीजें हैं, जैसे कि आप समझिए आपका डस्टर है, टेबल पे रखा हुआ है, अब उनको दोनों को कोई हिला डुला नहीं रहा है, ठीक है, तो मतलब टेबल और डस्टर के बीच में उस समय जब वो रुकी हुई है, स्टैटिक पोजीशन में है, तो उस टाइम पे जो friction Force लग रहा है उसको हम कहेंगे बेटा Static Friction. क्यों भाई वो आगे क्यों नहीं जा रहा है? क्योंकि दोनों के बीच में friction लग रहा है स्टैटिक, जो उनको आगे मूव नहीं करने दे रहा है। तो अगर friction लेस होती है तो गिर जाते वो स्लिप होके, है ना। चलिए, for example static friction can prevent an object from sliding down a sloped surface. Static friction यानी आपने देखा जैसे आप ऊंचे पुल पे जा रहे हैं या ऊपर की तरफ से पुल पे से आ रहे हैं, तो आपके जूतों के बीच और है ना उसके बीच, सरफेस के बीच friction ना हो तो आप नीचे लुढ़कते ही चले आए, आप तो रुके ही ना पाए वहां पे, है ना। चलिए sliding friction की बात करते हैं। sliding friction को काइनेटिक और मूविंग friction भी कहा जाता है।
ठीक है, यहाँ पे जी लगा लेंगे भाई रोलिंग पे, कभी-कभी हमारे टाइप वाले बच्चे गलती कर देते हैं, है ना। चलिए, the force that is required to keep a surface sliding, ठीक है, यानी कि Force रिक्वायर्ड, Force जो जरूरी होता है to keep a surface sliding along another surface is known as sliding friction. यानी कि एक ऐसा Friction जब ऑब्जेक्ट स्लाइड कर रहे होते हैं तो उस टाइम पे स्लाइड के लिए है ना जो Friction लग रहा होता है उसको sliding friction कहते हैं। ठीक, it is almost always sliding than that of static friction. ये ऑलमोस्ट जो आपका Static Friction होता है उससे कम ही होता है। ठीक है, तो यानी कि आप नॉर्मली जैसे सड़क पे चलते हैं तो उस टाइम पे आपके शूज के बीच, सोल के बीच और फर्श के बीच, दीवार के बीच जो Force लग रहा है, है ना, जो आपकी सड़क है उसके बीच, सरफेस के बीच Force लग रहा है, तो उसको आप कहेंगे sliding friction. तो आप स्लाइड करके चलते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट rolling friction की बात करते हैं। It is the force resisting the motion of a rolling ball और व्हील। rolling friction क्या होता है? ये एक ऐसा Force होता है जो रेजिस्ट करता है motion of a rolling ball और व्हील, यानी ये पहिया है जैसे ये लुढ़क लुढ़क के है ना, ऐसे घूमते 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 आगे जाता है, तो ये रोल करने को जो अपोज करता है। एक कर्व्ड सरफेस, जनरली क्या होती है, रोल क्या होती है, कर्व्ड सरफेस होती है। It is the weakest type of friction, ये सबसे कम क्वांटिटी का, कम वैल्यू का Friction होता है कंपेयर टू, जब कंपैरिजन किया जा रहा है स्टैटिक और sliding friction से, तो उनसे कम होता है rolling friction, है ना। तो इसमें ड्रैग का, लिक्विड Friction की बात अभी नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पे। चलिए तो भाई देखो, अब देखने वाले हैं हॉट्स क्वेश्चन। ठीक है, क्या देखने वाले हैं हम, HOTS question number 1, cartilage is present in the joints of our body. Cartilage हमारी बॉडी के जॉइंट्स में प्रेजेंट होता है। It helps in the smooth movement, है ना, ये हमारी बॉडी के स्मूथ मूवमेंट में जॉइंट्स को मदद करता है। विद द एडवांसिंग एज, जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है, दिस कार्टिलेज बियर्स ऑफ, ये घिस जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं। How would this affect the movement of joints, तो ये जॉइंट्स के मूवमेंट को किस तरीके से क्या करता है, अफेक्ट करता है। Answer, wearing off a cartilage cause increase in friction. Cartilage जब बियर आउट हो जाती हैं तो उससे क्या होता है बेटा, Friction इंक्रीज हो जाता है इनके बीच, और जब Friction इंक्रीज हो जाएगा this makes movement of joint difficult, तो जिससे क्या हो जाते हैं, मूवमेंट डिफिकल्ट हो जाते हैं। चलिए next, a father and a son, एक फादर है और एक सन है, तो यानी दोनों बाप बेटा क्या कर रहे हैं, push their car to bring it to the side of the road. वो अपनी कार को धक्का दे रहे हैं कि उनकी कार को है ना सड़क के किनारे लाके खड़ा कर दिया जाए। At it had stalled in the middle of the road, क्योंकि ये अभी सड़क के बीच में खड़ी हुई है, ये दोनों चाह रहे हैं फादर एंड सन कि भाई इनको किनारे कर दिया जाए, है ना, सड़क के किनारे लगा दिया जाए।
They experienced that although they had to push with all their might initially to move the car, उन्होंने शुरुआत में जितनी उनमें सामर्थ्य थी, जितनी पावर थी, सारा Force, सारी Energy लगा के देख ली, तो ये काफी हार्ड उनको लगा कि भाई ऐसे खिसका के तो खड़ी कर पाना, सड़क के किनारे ले जाना ना बहुत मुश्किल है। The push required to keep the car rolling was smaller. अब उन्होंने धक्का दे के गाड़ी को पहियों की मदद से रोल कराने की कोशिश की तो वो बहुत आसान लगा इनको, मतलब स्लाइड करा के खिसका के उनको बहुत भारी लग रहा है और रोल करा के ले जाना बहुत आसान लग रहा है, ठीक है। The car started rolling, car start rolling कर रही तो बहुत कम लग रहा है। एक्सप्लेन, ऐसा क्यों? देखो भाई, the push required to keep the car rolling was smaller, क्योंकि जो पुश आप लगा रहे हैं, Force लगा रहे हैं कार को रोल करने के लिए, तो बहुत बहुत ही कम है, ठीक है। Because क्यों? क्योंकि rolling friction is less than the sliding friction. Rolling friction कम होता है, sliding friction से बहुत कम होता है। चलिए, तो इस तरह से आपने देखा आज का वीडियो। इसमें Wow Science का Class 8 का चैप्टर नंबर 2 हमने कंप्लीट यहाँ पे कवर किया है। तो इसी तरीके से है ना ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आप देखते रहिएगा, हम लाते रहेंगे, पूरी बुक का सॉल्यूशन हम लाएंगे, और भी जिस बुक का सॉल्यूशन आपको चाहिए, ठीक है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए देखते रहिए हमारा चैनल पढ़ाई लिखाई विद मी वीरेंद्र। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।